वहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को NDA की संसदी दलका लगातार तीसरी बार नेता चुन लिया गया है। निदेश कुमार ने जेडियों के तरफ से नरेंद्र मोदी को भारत के प्रधान मंत्री पद के लिए समर्थन दिया। उन्होंने कहा दत साल से ये प्रधान मंत्री है वहीं फिर प्रधान मंत्री बनने जा रहे हैं। पूरे देश की स्तेवा है पूरा भरोसा है जो कुछ भी बचा है अगली बार ये सब पूरा कर देंगे। जो भी राज्यका है हम लोग पूरे तौर पर सब दिन इनके साथ रहें। साथ हुए हैं अब बहुत अच्छा है और सब लोग बहुत अच्छे ढंग से अपनी बात कर रहें। तो सब लोग ठीक हैं हम मिल करके सब लोग चलेंगे और हम लोग पूरा आपके साथ रहेंगे और आप पूरे थेस्ट को कितना आगे बढ़ाएंगे ये बहुत चीछी की बात हैं। यही हम लोग को कहना है और मेरा आग्रह यही है कि जल्दी से जल्दी आपका काम सुरू हो जाया सपतगरन हो जाया अब आप एतवार को करने वाले हैं तो हम तो चाहते थे कि आजो हो जाता तो अच्छाता है लेकिन आपके जब इच्छा है तो जब भी हो जितना तेजी से काम हो जाया तो बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा रहेगा अब इस बार हम लोगों का इससे बड़ी खुसी होगी और पूरे देश में इसका बहुत जादे फाइदा है इधर उधर कोई करना चाहता उसको कोई लाव नहीं है इसलिए मैं आपका अभिनंदन करता हूँ और आपके नित्रत में सब लोग काम करेंगे सब लोग चलेंगे इनी सब लोग के साथ और आप सब लोग इतना खुसी हैं सब पार्टी के लोग मैं उनका भी अभिनंदन करता हूँ और यही कहूँगा कि हम सब लोग इनके साथ रहेंगे और एक साथ हो करके जो कुछ भी क करेंगे इनकी बात को मानते हुए हम लोग आगे चलेंगे इनी सब्कों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद